नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में, एक और नए आइडिया के साथ। तो फ्रेंड्स, कल है दो जून और दो जून से शुरू हो रहा है टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप। ये रहा गाइस हमारा टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप छोटा सा। तो इसलिए मुझे बहुत कमेंट भी आ रहे थे कि भाई टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की इंडिया की जर्सी बनाओ, इंडिया की जर्सी बनाओ। और मैं कह रहा था कि अभी बनाएंगे, रुक जाओ, आन तो दो पहले पास टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप, तभी बनाएंगे। तो कल से शुरू है, आज एक दिन पहले ही बना रहा हूँ। तो चलो स्टार्ट करते हैं वीडियो और बनाते हैं अपनी जो इंडिया की T twenty cricket world cup की जर्सी है वो। तो चलो लेट्स गो। तो गाइस अपनी जर्सी बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए होगी एक प्लेन टी शर्ट, जिसपे हम अपना जो टेक्स्ट वगैरह और ड्राइंग बनाएंगे, अपनी आर्ट बनाएंगे और उसको अपनी जर्सी में कन्वर्ट करेंगे। तो इसके लिए मुझे एक प्लेन ब्लू कलर की टी शर्ट मिल चुकी है, ये देख सकते हो। और इसकी जो साइड वाली आस्तीन है वो भी एकदम कुछ कुछ ऐसी ही है। बाकी गाइस एकदम पूरी प्लेन है, एकदम मस्त। तो अगर आपको मिल जाए तो ठीक है, वैसे आजकल बहुत चल रही है ये दो कलर में टी शर्ट, बस उनको बोलना कि मुझे ऑरेंज और ब्लू का कॉम्बिनेशन वाली दिखा दो, वरना वाइट वाइट और ग्रे वाली चल रही है, पीला काला, गाइस इस तरीके से चल रहा है अलग अलग कॉम्बिनेशन का डिज़ाइन इस तरीके से आज तीनों में अलग, तो वैसे ही मिल जाएगी, कोई बड़ी बात नहीं है ये। तो अब इसके ऊपर यार हमें बनाने अपने टेक्स्ट और स्पॉन्सर वगैरह जो भी हैं, तो उसके लिए यार हमारी आर्ट इतनी बढ़िया तो है नहीं कि हम बस इसे खोल के एकदम ड्राइंग बना देंगे। तो सिंपल हर वीडियो की तरह जितनी मैंने और जर्सी बनाई आईपीएल टीम की, टेम्पलेट मैंने बना दिए हैं, टेम्पलेट ये रहे कुछ इस तरीके के देख सकते हो, ठीक है। और मैं ये जो जर्सी बना रहा हूँ ना, ये विराट कोहली की बना रहा हूँ एटीन नंबर की। बाकी अगर आप अपने कोई फेवरेट क्रिकेटर या अपने नाम के बनाना चाहते हैं तो वो भी बना सकते हैं, ये देख सकते हो। तो इनकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है, इन्हें डाउनलोड करके टेम्पलेट को सिंपल इस तरीके से प्रिंट निकाल लेना है। और कलर प्रिंट की जरूरत नहीं है, ब्लैक एंड वाइट निकाल सकते हो तो ब्लैक एंड वाइट भी ठीक है। मेरी तो यार घर की खेती है तो मुझे तो ना ब्लैक एंड वाइट भारी ना कलर भारी, तो मैंने सोचा कलर निकाल लेते हैं, थोड़े अच्छे भी लगेंगे। तो चलो ये सब चीज़ें हो चुकी हैं रेडी, बस अब करते हैं शुरू बनाना और देखते हैं कि कैसी बनती है, पहन वहन के देखेंगे। तो चलो बाकी का काम मेज पर।
तो चलो गाइस शुरू करते हैं। सबसे पहले अपनी टी शर्ट को साइड में रखते हैं और ये जो हमारे टेम्पलेट थे इनसे शुरुआत करेंगे काटने से। तो इन्हें काटने के लिए हाँ, जो ये जो हमारा कटिंग नाइफ था ना, आगे से ये ठुंड हो चुका था, तो इसे मैंने आगे से तोड़ के इसकी नोकी को एकदम शार्प कर लिया। तो अब इससे काटेंगे हम। तो अब ये जो हमारे टेक्स्ट थे ना, इन्हें हमें अपनी टी शर्ट के ऊपर ट्रेस करना है, तो इसलिए इन्हें अच्छी तरीके से काट लेना है। अब देख सकते हो काटते टाइम पे जो डी और आर के बीच में ये होता नहीं, इसमें मैंने सपोर्ट देख के इन्हें काट दिया है। सिंपल जैसे भी अच्छी तरीके से ट्रेस हो जाए उस तरीके से काट लेना है। और काटने के बाद ये कुछ इस तरीके से हमारा पूरा टेम्पलेट कट चुका है एकदम, जितना मुझसे बन पड़ा मैंने काट लिया। अब इस वाले को जो है साइड में रखना है और जो दूसरा वाला है हमारा जिस पर हमने विराट और एटीन लिखा हुआ है उसे भी हमें काट लेना है। आप अगर अपना नाम का बना रहे हो तो अपने नाम का, और देख सकते हो यहाँ पे मैंने आर्ट पे जो है ना ये सपोर्ट दिया है और हमारे टेम्पलेट कट चुके हैं। अब हमें चाहिए हमारी टी शर्ट, तो ये हमारी टी शर्ट को हमें फैला लेना है अपनी मेज के ऊपर या तो फिर जहाँ पे भी आप बना रहे हो, और उसके बीच में कोई भी एक हार्ड पेपर नहीं तो फिर न्यूज़पेपर रख लेना है ताकि हमारी जो है ना सरफेस एकदम स्मूथ मिले और टेक्स्ट को जो है ना प्रिंट करने में और लिखने में आसानी हो। तो अब देख लेना कि कहाँ पे भी आपको लिखना है, उस तरीके से वहाँ पे रख के जो है ना मैं पेन से पूरे ट्रेस कर रहा हूँ एकदम अच्छे तरीके से। सारा खेल यार टेक्स्ट का ही है, अगर हमारे टेक्स्ट अच्छी तरीके से बन गए तो हमारी टी शर्ट अच्छी तरीके से बन गई, सिंपल। तो इस वजह से टेक्स्ट पे मैं इतनी मेहनत करता हूँ, मतलब पूरा एकदम काट के जो है ना जब ट्रेस करता हूँ। और देख सकते हो ये पेन से कुछ इस तरीके का लिख रहा है, मुझे तो एकदम सही दिखाई दे रहा था, पता नहीं आपको दिखाई दे रहे हैं कि नहीं। बाकी अभी हम कलर करेंगे तो एकदम सही दिखाई देने लग जाएंगे। तो जब आप ये लिख लेना तो आप एक बार इसको जो है ना पहन के देख लेना अपनी टी शर्ट को कि सही से सही जगह सब चीज़ लिखी गई है कि नहीं, और बाद में पेंट करना। तो मैंने वो चीज़ कर ली थी पहले। तो हम करेंगे इसमें फैब्रिक कलर, क्योंकि गाइस फैब्रिक कलर फैब्रिक पे करने के लिए होते हैं। मुझसे काफ़ी लोग पूछते भी हैं कि ये वाटर प्रूफ है कि नहीं, तो बिल्कुल यार जब हम इस पर फैब्रिक कलर करेंगे तो ये वाटर प्रूफ ही बनेगी। तो चलो स्टार्ट करते हैं पेंटिंग। अब पेंटिंग यार इसमें जो है ना दो लेयर में हो रही थी, क्योंकि ये थोड़ा सा कपड़ा एब्जॉर्ब कर रहा था पेंट को, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। वैसे हमने इसके बीच में एक पेपर जो है ना लगा दिया है, तो कोई दिक्कत होगी नहीं, हमारी टी शर्ट ख़राब नहीं होगी एकदम अच्छे तरीके से। बाकी तो एकदम सही हो रहा था। और आप देख लेना आपकी जो टी शर्ट का कपड़ा किस तरीके का है, उस पर अच्छी तरीके से पेंट हो रहा है कि नहीं हो रहा है। अगर नहीं हो रहा तो फिर भी मैंने आप टेक्निक बताई हुई है फेविकोल की से को यूज़ करके किस तरीके से करना है। और मैंने आईपीएल की और भी बहुत सारी जर्सी बनाई है, वो भी आप वीडियो देख सकते हो गाइस। बहुत चीज़ें मैंने क्रिकेट से रिलेटेड क्राफ्ट की बनाई हुई है चैनल पे, आप जाके देख सकते हो। एकदम मज़ेदार मज़ेदार यार, एकदम मज़ा ही आ जाए जिन्हें देख के। तो चलो अब ये जो हमारा इंडिया का ये जो टेक्स्ट था इसे भी मैंने पूरा लिख दिया है। और पहली लेयर तो यार थोड़ी सी हल्की सी जो है ना फिक्की हो जा रही थी, लेकिन दूसरी लेयर करने के बाद सारा चीज़ एकदम ऐसे उभर के आ रही थी कि क्या बताऊँ। तो देख सकते हो जैसे ये हमारा इंडिया वाला टेक्स्ट मैंने लिखा है यहाँ पे। अब ये पहली लेयर है, अब दूसरी लेयर के बाद देखना कि ये किस तरीके का हो जाएगा। मैं वैसे ही करके देख रहा था और ये देख सकते हो दूसरी लेयर होते के साथ ही एकदम शाइनिंग यार एकदम अलग ही लेवल की आ गई। तो चलो अब लगाते हैं इसमें हमारा जो बीसीसीआई का लोगो है ना वो। तो ये रहा हमारा लोगो जो हमने काट लिया था, तो इसको हमें लगा देना है अपने टी शर्ट के साइड में। तो देख लेना जो एडिडास का जो ये लोगो है ना इसके ठीक बराबर में ये लगा हुआ है और यहाँ पे मैंने इसे लगा दिया। तो चलो अब करते हैं इसकी आस्तीनों में पेंट। और यार आप इस वीडियो को कौन सी कंट्री से देख रहे हो मुझे कमेंट करना, और कौन सी टीम को आप इस बार वर्ल्ड कप में सपोर्ट कर रहे हो वो भी कमेंट कर देना। तो मैं तो यार इंडिया को कर रहा हूँ, इसमें तो कोई शक ही नहीं है। तो इस तरीके से जो आस्तीनों की भी डिटेलिंग वगैरह है ना वो भी मैंने पूरी बना ली है। और ये जो पट्टी बनी हुई थी ना वाइट, इसमें नहीं थी, तो ये भी मैंने पेंट करके बना ली। कोशिश करी मैंने कि जितनी डिटेल बना सकता हूँ उतनी पूरी बनाऊँ। और ये फ्रंट साइड में पूरा पेंट हो चुका है। और अचानक से मेरी नज़र पड़ी यार, इसमें नीचे की साइड में लिखा हुआ आया था मैन इन ब्लू। तो यार भाई बंदे को पता था जिसने वो जर्सी बेची है कि ब्लू जो है ना ये इंडियन टीम की जर्सी बनेगी। कुछ कुछ वैसा ही डिज़ाइन भी दे दिया इसे। बस बाकी काम गाइस हमने कर दिया पूरा। और पीछे की साइड में भी जो ये विराट टेक्स्ट लिखा हुआ था उसे भी मैंने पूरा ऑरेंज कलर से पेंट कर दिया। अब यार मेरे में तो ऑरेंज कलर जो है ना बना बनाया आया था। अगर आप आपके पास सिक्स कलर वाला सेट है तो उसमें सिंपल आप पीला और रेड मिला के ऑरेंज बना सकते हो और वो वाला कलर कर सकते हो।
और पूरी तरीके से इस इस पर भी मैंने दो लेयर लगाई अपनी जो है ना पेंट की, और दो लेयर लगाने के बाद शाइनिंग एकदम सही आ चुकी है। और गाइस आप बताओ यार कि आपको ये वीडियो कैसी लग रही है, अगर अच्छी लग रही है तो लाइक कर देना। और पूरा हमारा पीछे का टेक्स्ट हो चुका है एकदम पेंट करने के बाद रेडी। पेंट जब आप करो ना थोड़ी देर सूखने दो, उसके बाद अगले अगले स्टेप पे ब-, पे बढ़ो, वरना तो हाथ पे गाइस चिपक जाएगा और जहाँ तहाँ फैलाते फिरोगे। तो पूरा हमारा जो है ना पीछे के साइड में विराट लिखा जा चुका है और लिखने के बाद थोड़ी देर सूखने के बाद ये कुछ इस तरीके का लग रहा था, एकदम सही। मुझे लगा यार कि अब हमारी टी शर्ट तो हो गई कंप्लीट। और जब मैंने इसे सीधा करा और मेरा ध्यान चला गया कि यार मैंने इस पर स्टार तो बनाया ही नहीं वर्ल्ड कप का, जब मैं ये आस्तीन में से कागज़ निकाल रहा था तभी ध्यान गया। और यार मैंने आईपीएल की इतनी सारी टी शर्टें बनाई, उस पर भी मैंने स्टार बनाना भूल गया था, पर इस बार तो मैंने बना दिया। और बनाने के बाद हमारी जो पूरी जर्सी है ना Indian Cricket Team की टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की, वो बन चुकी है, एकदम सही लग रही है। आप बताओ गाइस आपको कैसी लग रही है, फ्रंट से भी और बैक साइड से भी पूरा एकदम सही, सब चीज़ एकदम सही तरीके से पेंट हुई है। मैं तो इसे भाई दस में से पूरे दस नंबर दूंगा।
तो गाइस हमारी इंडिया की टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की जर्सी बन चुकी है, बहुत रिक्वेस्ट आ रही थी, देख सकते हो कैसी लग रही है। तो पीछे मैंने विराट कोहली लिख दिया है, विराट एकदम मस्त लग रही है भाई साहब। बाकी आप बताओ कि आपको कैसी लग रही है। अब बोलने से तो कुछ नहीं होता, पहन के देखते हैं पहन के कैसी लग रही है। सुन तो फ्रेंड्स देख सकते हो कि हमारी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की जर्सी बन चुकी है इंडिया की। आप बताओ कि कैसी लग रही है, एकदम मस्त लग रही है यार मुझे तो। बाकी थोड़ी बहुत डिटेलिंग अगर कुछ और रह गई होगी जो ऑफिशियल जर्सी है उसके मुकाबले तो वो देख लेना यार, क्योंकि एक तो कॉलर में जो है ना हमारे जो तिरंगे झंडे की एक स्ट्रिप लगी हुई थी इस तरीके से, तो वो मैंने नहीं बनाई क्योंकि यार कॉलर ये फिर ख़राब हो जाता गला इसका। और बाकी मैंने सब कुछ बना दिया, ड्रीम इलेवन का लोगो भी देख सकते हो क्योंकि मैं राइट हैंडेड हूँ और अगर आप लेफ्ट हैं तो इधर बना सकते हो। और यार जर्सी तो हमारी ये रही, वर्ल्ड कप कहाँ है, वर्ल्ड कप लाओ। तो ये रहा यार हमारा टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप भी छोटा सा, जब पिछली बार हुआ था तो मैंने बनाया था काफ़ी उम्मीद लगा के कि चलो जीत जाए इंडिया, लेकिन नहीं जीतती यार। जब से भाई साहब क्रिकेट देखना शुरू करानी, जब से होश संभाला तब से एक भी ट्रॉफी नहीं जीतती, दस साल हो गए। दो हज़ार पंद्रह तक से देखना शुरू करा था, उससे पहले तक सिर्फ सचिन सर और धोनी सर का ही नाम याद था। अब यार देखते क्या होता अब की बार भी गाइस। आप बताओ जीत रहे कि नहीं जीत रहे, क्योंकि मैं तो कुछ नहीं बताने का। और इस जर्सी को बताओ कैसी लग रही। अगर आपके पास कुछ और आइडिया वगैरह हो तो कमेंट कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, नमस्ते। मैं तो अब इसी जर्सी को पहन के मस्त पूरा वर्ल्ड कप कल से देखने वाला हूँ। और हॉट स्टार भी आ रहा दिखे है, देखना पड़ेगा। हॉट स्टार पे एक महीने का ले लूँगा सब्सक्रिप्शन, बहुत है। और गाइस मस्त शेर।